आपको सलमान सर पसंद है? तो इनकी ए तीन लड़ाई की कहानी शायद आपको बहुत पसंद आएगी आकरी वाली कहानी में ट्विस्ट है तो ध्यान सा देखना पहली कहानी Air Rahman इंडिया के सबसे बड़े सिंगर है और सलमान सर सबसे बड़े आक्टर लेकिन इन दोनों की भी लड़ाई हो गई जिसके तीन रीजन थे पहला, एर रेमान सर ने अग्री किया था कि वो सलमान सर की मूवी दिल ने जिसे अपना कहा कि म्यूजिक कंपोस करेंगे लेकिन तीन गानों के बाद उन्हें अच्छा नहीं लगा जिस तरह से मूवी और म्यूजिक चल रहा था इसलिए उन्होंने छोड़ दिया है प्रजेक्ट इस बात से सलमान सर काफी गुसा हो गए तूसरा, रेमान सर का म्यूजिक जैहो, उनका पेटन्ट सौंग है जो सलम डॉग मिलियनेर मूवी में था और सलमान सर ने जैहो के नाम पर अपनी मूवी बना दी रेमान सर ने इस बात पर नोटिस भीचकर सलमान सर को रोकने की कोशिश करी पर फेलोग तीसरा सीन हुआ जब रॉनक आलबम का लाँच हो रहा था और यह आलबम रेमान सर ने कंपोज किया था इन दोनों ने एक से बढ़कर एक हिट मूवीज दी है ये बात तब की है जब रनबीर सर अपना डेब्यू करने वाले थे सावरिया मूवी से इन दोनों का रास्ता क्रोस होता है एक हाई-ेंड पब में जहाँ पे संजे दद भी मौझू थे जब इनकी किसी एक बात पर आर्गुमेंट होती है और फिर सल्मान सर ने खीच कर रनबीर सर के कान के नीचे रख दिया फिर बात आगे इतनी बढ़ गई कि संजे सर बीच में उनकी सुलह कराने लगे पर उससे भी कुछ नहीं हुआ फिर इसके बाद सलीम खान सर जो सल्मान सर के पापा है वो रिशी कपूर सर के पास जाकर मैटर को सौल करा लडाई पुरानी थी पर आग में घी तब डलता है जब रनबीर सर ने सल्मान सर की गर्डफरंड चुरा ली उथी कट्रीना के एफर तीसरी जुबेर खान बिग बॉस 11 सीजन के कंटेस्टन थे और उनकी सल्मान भाई से लडाई हो गई थी वीकेंड के वार में सल्मान सर ने जुबेर सर के शब्दों और हरकतों पे उन्हें काफी कुछ बोल दिया और उसके मानों जुबेर सर की लाइफ ही बदल गई जुबेर सर ने सल्मान सर पे केस कर दिया केस की वज़ा से उन्हें दिन भर थ्रेट्स आने लगे जब कोट का टाइम आया तब कोट में सल्मान सर के लॉयर ने उन्हें एक अलग केस में घुमा कर तीन महीने जेल में रख दिया, जिसकी वज़ा से उनको अपना केस वापस लेना पड़ा जो भी कहो, दुबेर सर ने किसी से दुबारा पंगा नहीं लिया इन लोगों ने तो बहुत गलत पंगा ले लिया और सल्मान सर के बड़े पर सब ने क्या किर्वट दिये, उनके नीचे वीडियो दिये